जब मैं ये सुन रही थी मैं बहुत हंस रही थी और मुझे साथ ही साथ ये लग रहा था कि यार ये रोबोट है ये इंसान है पर मैं इनके लिए फील कर रही हूँ मैं चाह रही हूँ कि ये साथ हो जाएं। हम उस तरफ जा रहे हैं जहाँ शायद ये दिन बहुत दूर नहीं है। ए आई जो है वो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है।
टेक्नोलॉजी से जो हमारा रिश्ता है वो AI से हो, वो रोबोट से हो, वो टेक से हो, वो एक एल्गोरिथम से हो, जैसे यूट्यूब एक एल्गोरिथम है, ट्विटर एक एल्गोरिथम है, इंस्टाग्राम एक एल्गोरिथम है, इनके साथ हमारा रिश्ता ऑलरेडी बन चुका है क्योंकि हम दिन के कई घंटे इनके साथ इंटरेक्ट करते हैं इंसानों से ज़्यादा।
मैंने ये फिल्म की जब कहानी सुनी थी मैंने कोई ऐसा दिमाग में मुझे पता नहीं था किस बारे में है मुझे बस पता था एक लाइट सी स्टोरी है अम, अ, और जब मैंने सुनी तो मुझे बहुत मज़ा आया। I think पहली चीज़ होती है जब आप कोई भी स्क्रिप्ट सुनते हैं is it entertaining for you is it engaging for you are you having a good time तो uh, जब मैं ये सुन रही थी मैं बहुत हंस रही थी और मुझे साथ ही साथ ये लग रहा था कि यार ये रोबोट है ये इंसान है पर मैं इनके लिए फील कर रही हूँ मैं चाह रही हूँ कि ये साथ हो जाएं ये बहुत बड़ी बात है। तो uh, वो जो एक फीलिंग है और एंटरटेनमेंट है इस फिल्म के अंदर uh, और एक्चुअली ये फिल्म एक बात बोलती भी है पर बहुत ही हल्के एंटरटेनिंग तरीके से बोल जाती है। um, तो मुझे ये बहुत यूनिक लगी uh, कहानी बहुत अलग लगी और हम उस तरफ जा रहे हैं जहाँ शायद ये दिन बहुत दूर नहीं है। ए आई जो है वो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और you know आज हम चैट जीपीटी है या uh, एक रोबोट है जो जिन्हें सऊदी में रेजिडेंसी मिली हुई है तो uh, हो सकता है कि आगे की जनरेशन कभी ये दिन देखे।
हमारी भी देख सकती है बिकॉज़ अभी हम पच्चीस साल तीस साल तो जिएंगे और लाइफ में, तो ऐसा लगता है कि ज़्यादा दूर है, लेकिन हो सकता है कि ये हम अपने जीवन में ही देख पाएँ इस तरीके की पॉसिबिलिटी।
या होपफुली
इनका जो कैरेक्टर है सिफ्रा का, she is the personification of tech. अगर आप टेक्नोलॉजी को पर्सोनिफाई करना चाहें एक फिल्म के अंदर, तो वो सिफ्रा का कैरेक्टर है कि टेक्नोलॉजी से जो हमारा रिश्ता है वो AI से हो, वो रोबोट से हो, वो टेक से हो, वो एक एल्गोरिथम से हो, जैसे यूट्यूब एक एल्गोरिथम है, ट्विटर एक एल्गोरिथम है, इंस्टाग्राम एक एल्गोरिथम है, इनके साथ हमारा रिश्ता ऑलरेडी बन चुका है क्योंकि हम दिन के कई घंटे इनके साथ इंटरेक्ट करते हैं इंसानों से ज़्यादा, you know तो उसको, उसी चीज़ को हमने एक स्टेप आगे लेके गए हैं।
यस।
एक बहुत खूबसूरत लड़की को कास्ट किया ताकि आप दो ढाई घंटा उन्हें देखें, you know, और, और एक ऐसी कहानी बनाने की कोशिश की है जो कंसेप्चुअली आपके, you know, आपकी रियलिटी के यूनिवर्स में एंटर कर सकती है और वो हल्का सा लीप ऑफ फेथ लेके आप इस फिल्म को देखें, ये एंटरटेन करते हुए शायद आपको अपने आप से कुछ सवाल पूछने पर मजबूर करेगी, मुझे ऐसा लगता है।
सिफ्रा, जो आज का दौर बदला है, मैं आपके करेक्टर के नाम से इसलिए बुला रहा हूँ कि आज कोई जाता था बोलते चाय पानी पूछते थे, अभी पूछते मोबाइल का चार्जर या वाईफाई।
हाँ।
आपकी भी जब फिल्म में बैटरी डाउन होती है, हमने प्रोमो में देखा तो फील लाइक डेड, तो कैसे वो चार्ज होती है, क्या उसके एक्सप्रेशन इमोशन आते हैं उस वक्त जब?
जी। सर ये सब तो नाइन्थ फरवरी आपको थिएटर में जाके ही देखना पड़ेगा।
अब आपको हर सवाल का जवाब फिल्म के बाद ही देखेंगे तो जनरली फिल्म।
हाँ आप वो सवाल मुझसे पूछ रहे हैं जो आपको फिल्म के अंदर ही पता चलेंगे ये सब मैं बता दूंगी तो फिर आप क्यों जाओगे देखने?
हाँ हाँ चलिए।
कुछ सवालों के जवाब फ्री हैं।